Hi friends, welcome to Azad IAS Academy. जैसे कि निर्धारित प्लानर के आधार पर ही क्लासेस चल रही हैं और आज संडे है। संडे को प्लान किया गया था कि आपका टेस्ट लिया जाएगा और आज टेस्ट श्रृंखला के बारे में मैं चर्चा करूंगा, टेस्ट के बारे में बताऊंगा कि किस प्रकार से टेस्ट आपका होगा, कौन-कौन से सब्जेक्ट का टेस्ट लिया जाएगा और किस तरीके से टेस्ट का पूरा प्रक्रिया होगी। देखिए, अभी मैं ऑनलाइन या फिर लाइव आकर के आपके साथ टेस्ट नहीं करवा पा रहा हूँ और वो मेरी अभी प्लानिंग में भी नहीं है। वो सब चीज़ें होंगी, वो आगे आकर इसको इम्प्रूव किया जाएगा। जब जब हंड्रेड क्वेश्चन का पूरा मैं टेस्ट लूँगा तो फिर लाइव आकर ही पूरा सेशन होगा। एक समय अवधि आपको बता दी जाएगी और उस समय अवधि पर ही आकर के आप टेस्ट देंगे। तो अभी टेस्ट में IAS, PCS ये दो टॉपिक, जो ये दो EXAM की तैयारी मैं करवा रहा हूँ, मेरे द्वारा इसे आयोजित किया जाएगा और SSC के जो टेस्ट हैं वो सौरभ जी द्वारा ही आयोजित किए जाएंगे, जो कि आपको समय आते ही बता दिए जाएंगे। तो अभी जो TEST SERIES है, इस TEST SERIES में किस तरीके से हम लोग पूरा टॉपिक को कवर करेंगे उसके बारे में एक बार चर्चा कर लें। देखिए, जो टेस्ट है मैंने उनको दो आधारों पे विभाजित किया है, एक तो प्रीलिम्स लेवल और दूसरा है मेंस लेवल। ठीक है, दोनों लेवल के आधार पर ही हम EXAM लेंगे और टेस्ट लेंगे। तो जो प्रीलिम्स लेवल TEST SERIES है उसके अंतर्गत सबसे पहले मैं इन्वायरमेंट की प्लानिंग कर रहा हूँ कि इन्वायरमेंट के टॉपिक का टेस्ट ले लूँ। देखिए, यहाँ पे मैं किसी भी तरीके का डिस्कशन नहीं करूँगा, टेस्ट डिस्कशन अभी नहीं किया जाएगा। ये सब चीज़ें जब आपको कोर्स पढ़ाया जाएगा, पढ़ाने के दौरान या फिर जब कभी हंड्रेड क्वेश्चन का टेस्ट होगा उस पर टेस्ट का डिस्कशन भी किया जाएगा बाकायदा मेरे द्वारा। ठीक है, तो पहले हम इन्वायरमेंट का टेस्ट कर लेते हैं। इन्वायरमेंट के बाद एग्रीकल्चर एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, PCS में भी और UPSC में भी क्वेश्चन आते हैं एग्रीकल्चर से। यहाँ तक कि एग्रीकल्चर के मेंस में भी क्वेश्चन PCS और UPSC में आते हैं। तो एग्रीकल्चर का इसके बाद लिया जाएगा। इन्वायरमेंट में टेस्ट पहले कंप्लीट पूरा, जब तक इन्वायरमेंट कंप्लीट नहीं हो जाएगा, लगभग लगभग दस से ज़्यादा टेस्ट लूँगा मैं इन्वायरमेंट में, हर संडे को टेस्ट होगा ये। और इसके बाद एग्रीकल्चर, फिर भूगोल, ज्योग्राफी से टेस्ट होंगे आपके। ज्योग्राफी में भी पूरे बाकायदा भौतिक भूगोल, विश्व भूगोल, भारत का भूगोल संबंधित सारे जो है लिए जाएंगे आपसे। इसके बाद इकोनॉमी का टेस्ट होगा, फिर इंडियन पॉलिटी इसका टेस्ट होगा, फिर हिस्ट्री और फिर जनरल साइंस और करंट अफेयर्स का भी टेस्ट प्रोवाइड कराया जाएगा। करंट अफेयर्स की क्लासेस रेगुलर होंगी एवरी सैटरडे। और आगे कुछ और भी चीज़ें प्लान कर रहे हैं। SSC की क्लासेस जो सौरभ जी द्वारा चलाई जा रही हैं, वहाँ पर भी करंट अफेयर्स के लिए कुछ क्लासेस वीकली प्रोवाइड की जाएंगी, जो कि UPSC के लिए भी, भी काफ़ी महत्वपूर्ण होंगी, वो अभी हम बताएंगे। ठीक है, हर वीक का पूरा करंट अफेयर्स वो देंगे। और मेरा अप्रोच रहेगा एक मैगजीन को लेकर, जो चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ पिछले जो करंट अफेयर्स का हमारा वीडियो था जिसमें करंट अफेयर्स तैयारी कैसे करें, उसको एक बार ज़रूर देखें। उसमें मैंने चीज़ें बताई हैं कि किस तरीके से आपको करंट अफेयर्स का पूरा अप्रोच रखना है, कैसे पढ़ना है और करंट अफेयर्स मैं कैसे पढ़ाऊँगा, वो सारी चीज़ें बता चुका हूँ। मैं एक मैगजीन लूँगा, उस मैगजीन के आधार पर ही चीज़ें आपको बताऊंगा। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं पे हमारी प्रीलिम्स लेवल TEST SERIES होगी, ये टॉपिक आपको बता दिए। इसके बाद जो है हम मेंस लेवल TEST SERIES भी कराएंगे, जिसमें आपके करंट अफेयर्स से संबंधित मुद्दे कवर कराए जाएंगे। एक बार क्वेश्चन बता दिया जाएगा, ठीक है, और इसके बाद उसका आंसर आने वाले कुछ समय बाद मैं पूरे आंसर फॉर्मेट को बना करके वो एक टॉपिक कवर कराऊंगा उस पूरे आंसर का। अब ये करंट अफेयर्स देखिए, इसको मैंने लिया इसलिए है पर्टिकुलर, जैसे कि मान लीजिए हिस्ट्री है, अब ऑप्शनल सब्जेक्ट वहाँ पे चल रहा है हिस्ट्री का, तो उसमें प्री मेंस इंटरव्यू पूरे लेवल को पढ़ाऊंगा, प्रीलिम्स का भी मेंस का भी ऑप्शनल सब्जेक्ट, और यहाँ तक कि इंटरव्यू में भी इतिहास से जैसे क्वेश्चन, बहुत सारे इंटरव्यू के अलग तरीके के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कई बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि हिस्टोरिकल विजन क्या है, ये इंटरव्यू में ही पूछा जाता है, खासकर प्री मेंस ऑप्शन तीनों में नहीं पूछा जाएगा। या फिर इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इतिहास में कौन सा शासक आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, या इस तरीके के प्रश्न, ठीक है। फिर उसमें किस तरीके से काउंटर करना है, ये सब चीज़ें हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। तो पर्टिकुलर जो टॉपिक मैं पढ़ाऊंगा GS और प्री और मेंस दोनों टॉपिक को लेकर के, वहाँ पर मैं प्रीलिम्स या मेंस क्वेश्चन वहाँ पर भी इंक्लूड करूँगा, और आपको बैठ करके बाकायदा नौ मिनट में उसका आंसर राइट करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम करंट अफेयर्स इसलिए ले रहे हैं क्योंकि जो वर्तमान में अभी ट्रेडिशन चल रहा है, खासकर UPSC का, मेंस में मैक्सिमम क्वेश्चन करंट अफेयर्स से आ रहे हैं, ठीक है। तो करंट अफेयर्स को करने से दो फायदे होंगे, एक तो आपका करंट अफेयर्स भी तैयार होगा, दूसरा एक आपका व्यू पॉइंट भी बनेगा जो कि इंटरव्यू के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और इसके बाद एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आपके साथ ये होगी, जब आप करंट अफेयर्स को क्लासेस करेंगे, आपका एसे का भी टॉपिक कंप्लीट होगा। एसे में करंट अफेयर्स से टॉपिक आप पूछे जा रहे हैं तो एक पूरा पेपर कंप्लीट होगा एसे का भी। तो जैसे कि मैं मैंने कोई क्वेश्चन दिया, उसका आंसर अगले वीक या सात दिन बाद आप तक प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है। हर संडे को टेस्ट होगा, प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, और इसके बाद मेंस का भी एक क्वेश्चन आप तक पहुंचा दिया जाएगा और उसका आंसर पहुंचा दिया जाएगा। एक प्रीलिम्स का पूरा जो है क्वेश्चन में लगभग लगभग अभी 25 क्वेश्चन रखने की मेरी प्लानिंग है, 25 के बाद धीरे धीरे क्वेश्चन की संख्या बढ़ाऊंगा। अब आपको करना कैसे है, देखिए जैसे कि मैं प्रीलिम्स का टेस्ट ले रहा हूँ, यानी कि जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप जो तरीका है, तो आपके सामने क्वेश्चन आएगा, उसके चारों ऑप्शन आएंगे, ठीक है। मेरे द्वारा ही उसको आडियो फॉर्म पे भी आपको आपको सामने वीडियो में भी दिखेंगे, आडियो फॉर्म पे मेरे द्वारा बताए जाएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि तुरंत उसका आंसर जो आपको लगे तुरंत क्लिक करे, उसका आंसर लिख लीजिए। यदि आपको डाउट है तो उस पर लिख लीजिए डाउट। जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, आप क्वेश्चन नंबर वन का यदि आपको आंसर पता है तो तुरंत question number one answer A B C D जो आपको उसमें लग रहा है सही है वो आप लिखिए, ठीक है। लिखने के बाद यदि आपको लग रहा है कि डाउट है, ये क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहा है या फिफ्टी फिफ्टी है, इसका आंसर सही नहीं है, देखिए निगेटिव मार्किंग तो यहाँ पर नहीं हो सकती है। लेकिन निगेटिव मार्किंग की एक तरीका यही है कि यदि आपको डाउट है तो उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट मत कीजिए, उसे छोड़ दीजिए, ठीक है। तो आप उस पर डाउट लिख लीजिए, ठीक है, या फिफ्टी फिफ्टी जो भी आपको जैसा भी हो उसको अटेम्प्ट मत कीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरा लिखते चले जाइए। अंत में ऐसा आएगा कि आपको पता चल जाएगा कि आपको ये क्वेश्चन सही है, ये क्वेश्चन गलत है। मैं आपको बाद में आंसर भी बताऊंगा, यदि सही हो तो सही का निशान मार लीजिएगा, और ईमानदारी से यदि आपका क्वेश्चन गलत हो रहा हो तो आप गलत का भी उसमें बिल्कुल से क्रॉस मारिएगा, क्योंकि अब इसमें आपकी अपनी ईमानदारी है। जब मैं यहाँ पर TEST SERIES कराऊंगा, सामने ए फोर से ए फोर साइज का जो पेपर होता है और एक पेन लेकर आपको ज़रूर बैठना चाहिए। टेस्ट में जो क्वेश्चन आपको पूछा जाए, ठीक है, उस क्वेश्चन को आप उसी क्रमवार करते चले जाइए। जब पहले मैं बोलूँ आपसे तो आप जो है उस क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए, जो चीज़ें मैं बोलूँ उसका आंसर दीजिए, लिखिए। जब मैं उसका आंसर बताऊँ मैच कीजिए कि क्या तुरंत क्वेश्चन के बाद ही मैं आंसर बता दूंगा, एक दो दो तीन चार सेकंड के अंदर ही उसका आंसर बता दूंगा, ठीक है। मैं आपको बोलूँगा भी कि आप अपना आंसर लिखिए। यदि आप उसका आंसर लिखने के बाद यदि मेरे द्वारा बताया गया उसका आंसर सही है तो उसको सही का टिक मार्क कीजिए, अन्यथा उसे गलत का टिक मार्क कीजिए, ठीक है। इसके बाद जब पूरे क्वेश्चन हो जाएं इसी तरीके से, यदि किसी क्वेश्चन को आप नहीं अटेम्प्ट करना चाहते उसे नॉट अटेम्प्टेड या फिर जो भी हो, डाउट या फिर जो भी हो, उसको आप ना ही करें तो बेहतर रहेगा। यदि नहीं आ रहा तो उसको करना ज़रूरी नहीं है। और जब मैं उसमें आंसर बता दूं तो ज़रूरी नहीं कि उसे फिर आप लिख ही लें और उसको मान लें कि आपने कर लिया, नहीं। तो आपको इस तरीके से पूरा एक पूरा ओवर फ्लो चार्ट अपना बना लेना है। बनाने के बाद जब लास्ट में आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, कितने गलत हुए, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कमेंट में आप बताइए कि आपने, यदि मैंने 19 क्वेश्चन कराए या 20 क्वेश्चन कराए तो 20 में कितने आपके सही हैं, कितने आपके गलत हो गए, कितने आपने अटेम्प्ट नहीं किए। यदि ये तरीके से आप मेरे साथ TEST SERIES करेंगे तो विश्वास कीजिए कि आपका बहुत मदद होगी, आपको काफ़ी इंटरेस्ट आएगा और चीज़ों को करने में। इसके बाद धीरे-धीरे इंप्रूवमेंट भी किया जाएगा, चीज़ों को बेहतर भी किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं एक्सप्लेनेशन बिल्कुल नहीं कराऊंगा, एक्सप्लेनेशन के लिए आगे फिर आगे आने वाले समय में हम लोग प्लान करेंगे और आप लोग भी मुझे सुझाव देंगे कि कैसे क्या और बेहतर किया जा सकता है, उस तरीके से फिर इम्प्रूवमेंट मैं करूँगा। इम्प्रूवमेंट के लिए हमेशा आ, आ, मैं तैयार हूँ और इनोवेशन होता रहेगा, चीज़ें में सुधार किया, किया जाएगा। अभी मौजूदा समय में सबसे बेहतरीन तरीका मुझे यही लग रहा है, इसलिए इसी तरीके को हम लोग आजमाएंगे और इसको बेहतर तरीके से आपको भी करना है, क्योंकि इसमें आपके सहयोग के बिना चीज़ें नहीं हो पाएंगी। तो इस तरीके से TEST SERIES के लिए मेरे साथ तैयार हो जाइए। इसके बाद मैं एक मेंस का क्वेश्चन आपको बताऊंगा, उस मेंस के क्वेश्चन को आपको आराम से 9 मिनट में लिखना है, ठीक है। 9 मिनट में आप लिखिए। अगले वीक उसी मेंस के क्वेश्चन का मैं आंसर प्रोवाइड कराऊंगा और उसके बाद अपने आप को मैच करना है कि कितने क्वेश्चन आपने, कितने कितने पॉइंट आपने दिए। यदि वो सभी पॉइंट आपने दिए हैं तो पक्का है कि आपका जो है आ, आप अच्छे ट्रैक में हैं या फिर आपका आंसर राइटिंग सही है। हाँ, 200 वर्ड के क्वेश्चन को 9 मिनट में लिखना ही है, टाइमर लगा के लिखना है आपको। यदि नहीं लिख पा रहे हैं, जितना लिख पा रहे हैं बस उतना ही लिख के छोड़ दीजिए। एग्जाम हॉल में ऐसा तो होता नहीं है कि यदि तीन घंटे का पेपर है तो आपको साढ़े तीन घंटे दिए जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा ईमानदारी आपको बरतना पड़ेगा और ईमानदारी को आपको कमेंट सेक्शन में आकर के बताना होगा, या फिर मेरे व्हाट्सअप ग्रुप ग्रुप पे आप जुड़ चुके हैं, जो लोग नहीं जुड़े हैं प्लीज़ जुड़ जाएं, उनको व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। मेरा जो channel plan YouTube channel planner वाला वीडियो है उसमें मैंने यूट्यूब का व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है अपना, ठीक है। वहाँ पर जा कर के आप जुड़ें और जुड़ने के बाद वहाँ पर भी मैं चीज़ें आप लोगों के संपर्क में हूँ, जो लोग जुड़े हुए हैं उनसे लगातार मेरी वहाँ पर बातचीत या मुलाकात होती है, मैं कुछ चीज़ें भेजता भी हूँ, ठीक है। धीरे धीरे और भी चीज़ें प्लान करूँगा। अभी मैंने ग्रुप क्रिएट नहीं किया, ग्रुप समय आने पर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा हाँ, अपना नाम, परिचय और आपने कितने अटेम्प्ट दिए ये बताना बिल्कुल मत भूलें। आप ये गल, बहुत बड़ी गलती करते हैं, मुझे बताते नहीं हैं कि आप कहाँ से हैं, या फिर बहुत लोग बताते भी हैं लेकिन बहुत लोगों की ऐसी शिकायतें हैं, मैं उनको बोलता भी हूँ कि आप अपना परिचय दें। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं पे ओवरऑल आपको अपना पूरा नाम, पता, एड्रेस, आपने कितने अटेम्प्ट दिए, किस फ्रेशर हैं तो फ्रेशर लिखिए, ठीक है, जो पहली बार EXAM दे रहे हैं। तो ओवरऑल फिर मैं उसी हिसाब से आपके तरीके से स्ट्रेटजी बनाऊंगा। जो लोग कई बार EXAM दे चुके हैं या सीनियर खिलाड़ी हैं या फिर उनको अनुभव है, उनको उनके लिए कुछ अलग वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा कि आगे उन्हें इंटरव्यू के लिए कहाँ पे फंस रहे हैं। यदि मेंस में बार बार फंस रहे हैं, इंटरव्यू में फंस रहे हैं, तो उनके लिए फिर सेपरेट वीडियो बनाए जाएंगे। तो अब TEST SERIES शुरू करते हैं। इसके अलावा आज संडे है तो एक दो वीडियो और प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।